Welcome to next exam. आज है 22 दिसंबर 2022 और 22 दिसंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा। तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने अपने पहले जासूसी उपग्रह के विकास के लिए परीक्षण उपग्रह लॉन्च किया है? तो अभी उत्तर कोरिया ने अपने पहले जासूसी उपग्रह के विकास के लिए परीक्षण उपग्रह लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब नॉर्थ कोरिया ने लॉन्च किया, तो ये है मैप में नॉर्थ कोरिया, जो आपको ऊपर दिख रहा है यही है नॉर्थ कोरिया, और जो नीचे है वो है साउथ कोरिया। नॉर्थ कोरिया की कैपिटल क्या है? प्योंगयांग। नॉर्थ कोरिया की करेंसी क्या है? नॉर्थ कोरियन वॉन। और नॉर्थ कोरिया के तानाशाह का नाम क्या है? किम जोंग उन। क्या है? Kim Jong Un. अच्छा, नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? तो नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को डिवाइड करने वाली लाइन को थर्टी एट्थ पैरेलल कहते हैं। इतना आप नॉर्थ कोरिया के बारे में याद रखिए। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी दिनेश कुमार शुक्ला को परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये हैं दिनेश कुमार शुक्ला और यही परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड यानी कि एटॉमिक एनर्जी रेगुलेटरी बोर्ड के नए अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं। अच्छा, एटॉमिक एनर्जी रेगुलेटरी बोर्ड के ये अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं। तो अभी कार्डियोलॉजिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष डॉक्टर पेसी रथ चुने गए थे। डब्ल्यू एच ओ ने सर जेरेमी फरार को मुख्य वैज्ञानिक नामित किया है। जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश तासी रावस्तान को नियुक्त किया गया। टीटीएफआई की पहली महिला अध्यक्ष मेघना अहलावत चुनी गई और नाबार्ड के नए अध्यक्ष के रूप में साजी केबी को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के पहले और विश्व के दूसरे इन्फेंट्री संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो अभी इंदौर में इंडिया के पहले और दुनिया के दूसरे इन्फेंट्री संग्रहालय का उद्घाटन किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इसका उद्घाटन इंदौर के महू छावनी में किया गया है। अब ये भारत का तो पहला है, लेकिन विश्व का दूसरा है। अब विश्व का दूसरा है तो विश्व का पहला कहाँ पे है? विश्व का पहला है यूएसए में। कहाँ पे? यूएसए में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने भारत का पहला green steel brand Kalyan Ferresta launch किया है? तो हमारे प्रेजेंट टाइम पे केंद्रीय इस्पात मंत्री हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया। इन्होंने अभी भारत का पहला green steel brand Kalyan Ferresta launch किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने पहली बार जनजाति शीतकालीन महोत्सव की मेजबानी की है? तो अभी जम्मू कश्मीर ने पहली बार जनजाति शीतकालीन महोत्सव की मेजबानी की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, जम्मू कश्मीर, तो मैप में देखिए, ये है जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर अब एक केंद्र शासित प्रदेश है, यानी कि यूनियन टेरिटरी है, और यूनियन टेरिटरी में लेफ्टिनेंट गवर्नर हुआ करते हैं। तो जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा। जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश अभी तासी रावस्तान को नियुक्त किया गया। जम्मू कश्मीर में ऊधमपुर में तीन दिवसीय हथियार फायरिंग प्रतियोगिता संपन्न हुई है। भारतीय सेना ने श्रीनगर में पुष्पांजलि समारोह आयोजित किया है। चिनाब व्हाइट वाटर राफ्टिंग महोत्सव अभी जम्मू कश्मीर में हुआ है। अच्छा, जम्मू कश्मीर में दच्चीग्राम नेशनल पार्क है, किश्तवाड़ नेशनल पार्क है। जम्मू कश्मीर में डल झील है, बुलर झील है, मानसबल झील है और गंगाबल झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने जीओसी किलो फोर्स के रूप में कार्यभार संभाला है? तो जीओसी यानी कि general officer commanding kilo force के रूप में अभी मोहित सेठ ने कार्यभार संभाला। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये है मोहित सेठ और इन्होंने ही जीओसी किलो फोर्स के रूप में कार्यभार संभाला है। अच्छा, इसमें कौन से मोहित सेठ हैं जो कैप लगाए हुए हैं? ये हैं मोहित सेठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपने पर्यटन क्षेत्र को उद्योग का दर्जा देने की घोषणा की है? तो अभी असम सरकार ने अपने पर्यटन क्षेत्र को उद्योग का दर्जा देने की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, माइंड में क्लिक किया कि सरकार को पर्यटन क्षेत्र को उद्योग का दर्जा देने की जरूरत क्यों पड़ी? तो पर्यटन के क्षेत्र में इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने के लिए सरकार उद्योग का दर्जा देती है। अब पर्यटन क्षेत्र को उद्योग का दर्जा दे दिया गया है, अब इसमें एफडीआई आ सकता है, यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ सकता है। तो इसमें इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने के लिए इसको उद्योग का दर्जा दिया गया है। अब असम ने दिया है तो ये है मैप में असम। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर कौन है? हिमंता बिस्वा शर्मा। और असम के गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। अभी असम में मंत्रिमंडल ने सफाई कर्मचारी आयोग बनाने के लिए विधेयक को मंजूरी दी। पूर्वोत्तर के पहले यूनानी चिकित्सा क्षेत्रीय केंद्र का उद्घाटन सिलचर में किया गया। असम के मुख्यमंत्री ने बाजरा मिशन की शुरुआत की। ट्रीज बियॉन्ड फॉरेस्ट कार्यक्रम ये असम में शुरू हुआ और कट्टी बिहू त्योहार ये असम में मनाया गया। अच्छा, असम में काजीरंगा में नेशनल पार्क है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है। असम में मानस, ओरंग, डिब्रू सैखोवा, रायमोना और देहिंग पटकई नेशनल पार्क भी है। तो ये असम के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं, ये आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे संसद के ऊपरी सदन में उपाध्यक्ष के पैनल में नामित किया गया? तो पीटी उषा को संसद के ऊपरी सदन यानी कि राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ ने उपाध्यक्ष पैनल में नामित किया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की अंतिम राजकुमारी अबीगेल कवानानकोवा का निधन हुआ है? तो हवाई की अंतिम राजकुमारी थी अबीगेल कवानानकोवा, इनका अभी छियानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये थी हवाई की अंतिम राजकुमारी अबीगेल कवानानकोवा, इनका अभी छियानवे वर्ष की उम्र में निधन हुआ है। अच्छा, हवाई ये एक पश्चिमी संयुक्त राज्य अमेरिका में राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एनएएसी से ए ग्रेड पाने वाला एकमात्र भारतीय विश्वविद्यालय कौन सा बना है? तो गुरु नानक देव विश्वविद्यालय एनएएसी से ए ग्रेड पाने वाला एकमात्र भारतीय विश्वविद्यालय बना। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये पंजाब के अमृतसर में है गुरु नानक देव विश्वविद्यालय। ये एनएएसी यानी कि national assessment and accreditation council से ए ग्रेड पाने वाला एकमात्र भारतीय विश्वविद्यालय बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की विधानसभा ने अनधिकृत विकास नियमितीकरण विधेयक पारित किया है? तो अभी गुजरात की विधानसभा ने अनधिकृत विकास नियमितीकरण विधेयक पारित किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। यह विधेयक राज्य में अक्टूबर 2022 से पहले निर्मित अवैध व्यावसायिक, शैक्षिक और आवासीय अचल संपत्ति भवनों को निर्धारित शुल्क के भुगतान के पश्चात नियमित करेगा। अब गुजरात, तो ये है मैप में गुजरात। गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर। गुजरात के चीफ मिनिस्टर कौन है? भूपेंद्र भाई पटेल। और गुजरात के गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत। अच्छा, अभी अडानी न्यू इंडस्ट्रीज ने मुंद्रा में भारत का सबसे बड़ा पवन टरबाइन स्थापित किया। गुजरात में विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि ग्रंथालय बनाया जा रहा है। जल जीवन मिशन के तहत शत प्रतिशत घरेलू नल कनेक्शन वाला राज्य गुजरात बना है। अच्छा, गुजरात में गिर नेशनल पार्क है, ये एशियाटिक लॉयंस के लिए फेमस है। गुजरात में सरदार सरोवर डैम है, नल सरोवर लेक है, थोल लेक है, कंकड़िया लेक है, खिजाड़िया लेक है। इतना आपको गुजरात के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने दूसरी बार प्रो कबड्डी लीग का खिताब जीता है? तो अभी जयपुर पिंक पैंथर्स ने पुनेरी पलटन को हराकर प्रो कबड्डी लीग का खिताब दूसरी बार जीता। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। प्रो कबड्डी लीग का फाइनल मुंबई में हुआ है और यहीं पे जयपुर पिंक पैंथर्स ने पुनेरी पलटन को हराया है और ये दूसरी बार है जब जयपुर पिंक पैंथर्स ने प्रो कबड्डी लीग का खिताब जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रति कृषि परिवार औसत मासिक आय में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा? तो प्रति कृषि परिवार औसत मासिक आय में मेघालय टॉप पर है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। मेघालय में प्रति कृषि परिवार औसत मासिक आय उनतीस हजार तीन सौ अड़तालीस रुपए है। ये पूरे परिवार की मासिक औसत कृषि आय है उनतीस हजार तीन सौ अड़तालीस रुपए और इसके साथ मेघालय टॉप पर है। सेकंड नंबर पे पंजाब है। यहाँ पे प्रति कृषि परिवार औसत मासिक आय छब्बीस हजार सात सौ एक रुपए है। और थर्ड नंबर पे है हरियाणा। हरियाणा में प्रति कृषि परिवार औसत मासिक आय बाईस हजार आठ सौ इकतालीस रुपए है। तो ये टॉप थ्री स्टेट याद रखिए, मेघालय फर्स्ट पे है, पंजाब सेकंड पे है और हरियाणा थर्ड पे है। अब मेघालय फर्स्ट पे है तो ये है मैप में मेघालय। मेघालय की कैपिटल क्या है? शिलोंग। मेघालय के चीफ मिनिस्टर कौन है? कॉनराड संगमा। और मेघालय के गवर्नर कौन है? Brigadier B D Mishra. Next question है, हाल ही में किसके द्वारा नई पुस्तक fit at any age launch की गई? तो अभी पीबी अय्यर द्वारा लिखित ये नई book fit at any age launch की गई। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अच्छा, अभी the light we carry overcoming in uncertain times नामक पुस्तक मिशेल ओबामा ने लिखी है। मानसी गुलाटी ने अपनी पुस्तक मिरेकल्स ऑफ फेस योगा का विमोचन किया। Nal Nada until we meet again नामक पुस्तक गौतम बोरा ने लिखी और विनिंग द इनर बैटल नामक पुस्तक शेन वॉटसन ने लिखी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन तेरहवीं विश्व व्यापार संगठन मंत्री स्तरीय बैठक 2024 की मेजबानी करेगा? तो तेरहवीं विश्व व्यापार संगठन मंत्री स्तरीय बैठक की मेजबानी यूएई करेगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब यूएई तो ये है मैप में यूएई। यूएई की कैपिटल क्या है? Abu Dhabi. UAE की करेंसी क्या है? यूएई दिरहम। और यूएई के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान। कौन है? मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में राजविंदर सिंह भट्टी को किस राज्य के डीजीपी के रूप में नियुक्त किया गया? तो बिहार के डीजीपी के रूप में राजविंदर सिंह भट्टी को नियुक्त किया गया। यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपनी सभी योजनाओं के लिए आधार कार्ड अनिवार्य किया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.